नमस्कार दोस्तों, देखिए अपन बात कर रहे थे पुनर्जागरण के बारे में, जिसमें पुनर्जागरणकालीन साहित्य के बारे में अपन बात कर चुके थे और आज अपन बात करेंगे पुनर्जागरणकालीन कला के बारे में। तो आज का हमारा जो टॉपिक है उसका नाम है पुनर्जागरण पुनर्जागरणकालीन कला। और पुनर्जागरण काल में जिस कला का सबसे ज़्यादा विकास हुआ था उसमें आपकी मुख्य रूप से कौन सी कला है? चित्रकला। हालांकि अपन चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापत्य कला, वास्तुकला सभी के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अपन बात करते हैं चित्रकला के बारे में। चित्रकला के बारे में आमूलचूल परिवर्तन हुआ था। चित्रकला को अपन पढ़े पुनर्जागरण काल में, तो उससे पहले आपको चार मुख्य व्यक्तियों के नाम है वो ध्यान में रखने हैं चित्रकला में। चित्रकला में चार मुख्य व्यक्ति हैं, जिसमें आपका पहला व्यक्ति है जिएटो, दूसरा जो व्यक्ति है लियोनार्डो दा विंची, तीसरा है माइकल एंजेलो और चौथा जो व्यक्ति है उसका नाम है राफेल उर्बिनो। और भी कई व्यक्ति हैं, लेकिन ये चार व्यक्ति मुख्य रूप से आपको चित्रकला के क्षेत्र में याद रखने हैं। देखिए पुनर्जागरण काल में आपका जो सर्वाधिक विकास हुआ था वो चित्रकला के क्षेत्र में हुआ था और चित्रकला का जो मुख्य केंद्र है वो कौन सा है? आपका रोम है। देखिए पुनर्जागरण की शुरुआत कहाँ से हुई थी? इटली से हुई थी। इसका मतलब चित्रकला की जो शुरुआत है वो भी आपकी कहाँ से होगी? इटली से होगी। और जो इटली में रोम है वो क्या है? आपका चित्रकला का केंद्र है। आपसे पूछा जाए कि पुनर्जागरण काल में चित्रकला का केंद्र कौन सा था, तो कौन सा था? आपका रोम था। चित्रकला में पहले, पुनर्जागरण से पहले क्या होता था? हालांकि पहले चित्रकला का इतना विकास नहीं हुआ था, लेकिन जितना भी विकास हुआ था तो चित्रकला में पुनर्जागरण से पहले जो भी चित्र बनाए जाते थे वो आपको धार्मिक विषयों के आधार मानकर ही चित्र बनाए जाते थे। लेकिन पुनर्जागरण काल में जो कंसेप्ट आया था वो आपका धार्मिक विषयों के स्थान पर आपका लौकिक विषय यानी कि जो स्थानीय विषय हैं, क्षेत्रीय विषय हैं, उनको अधिक महत्व दिया जाने लगा। यानी कि आप कह सकते हैं कि जो सहज सौंदर्य की उपासना है उसके ऊपर बल दिया जाने लगा। यानी कि वास्तविक जो चित्र है, जैसे नारी है, सौंदर्य, नारी का जो सौंदर्य है, प्रकृति सौंदर्य है, उसके बारे में अधिक चित्र बनाए जाने लगे। पहले जो चित्र बनाए जाते थे वो धार्मिक विषय जैसे देवी देवताओं को केंद्र बिंदु मान करके वहां से चित्र बनाए जाते थे। लेकिन पुनर्जागरण काल में जो चित्र है वो आपको सहज सौंदर्य की उपासना यानी नारी और जो प्रकृति को केंद्र मानकर चित्र बनाए जाने लगे। तो एक चीज तो आपको ये ध्यान में रखनी है। दूसरी जो चीज है वो है चित्रों में नीरस रंगों के स्थान पर अब आकर्षक रंगों का प्रयोग होने लग गया था। आगे अपन पढ़ेंगे चित्रकला की जो प्रमुख विधियां हैं, जिसे आपकी टेम्परा पद्धति है, और वो अपन लास्ट में बात करेंगे चित्रकला की कौन कौन सी विधियां हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं अब चित्रकला में कौन कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने मुख्य रूप से चित्र बनाए हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं जिएटो की।
सबसे पहले बात करते हैं जियोटो। जियोटो का जो संबंध है वो इटली से ही है, क्योंकि पुनर्जागरणकालीन जो चित्रकला है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई है? इटली से हुई है। इसलिए जियोटो का जो संबंध है वो इटली के कौन से नगर से है? फ्लोरेंस नगर से। क्योंकि पुनर्जागरण की जो शुरुआत हुई है वो भी आपकी कहाँ से हुई है? इटली के फ्लोरेंस नगर से ही हुई थी। तो जियोटो का जो संबंध है वो भी आपके इटली के फ्लोरेंस नगर से ही है। फ्लोरेंस नगर का ये निवासी था। जो जियोटो है इसको आधुनिक चित्रकला का जनक कहा जाता है, या यूं कहें कि पुनर्जागरणकालीन चित्रकला का जनक कहा जाता है। पुनर्जागरण कालीन चित्रकला, पुनर्जागरणकालीन चित्रकला, इसका क्या कहते हैं? जनक कहा जाता है। यानी कि सबसे पहले पुनर्जागरण काल में जो चित्र बनाए गए थे वो किसको द्वारा बनाए गए थे? तो जियोटो के द्वारा ही बनाए गए थे। या अपन यूं कहें कि आधुनिक आधुनिक कालीन चित्रकला का जो जनक है वो भी आपका किसको कहा जाता है? जियोटो को ही कहा जाता है। ठीक है, तो ये दोनों बिंदु आपको ध्यान में रखने हैं। अब बात करते हैं जियोटो के कौन कौन से चित्र हैं जो आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जियोटो के जो चार चित्र हैं वो मुख्य रूप से आपको ध्यान में रखने हैं। चार चित्र हैं जियोटो के। उसमें सबसे पहले जो चित्र है वो टेम्परा विधि में तैयार किया गया चित्र है। तो जियोटो का जो पहला चित्र है वो आपका मक्खी का चित्र है, प्रमुख चित्र। क्योंकि चित्रकला पढ़ रहे हैं तो कौन से व्यक्ति के द्वारा कौन कौन सा चित्र बनाया गया है ये इंपॉर्टेंट है। तो पहला जो चित्र है वो इसका है मक्खी का चित्र, मक्खी का चित्र। आगे अपन देखेंगे कि किस तरीके से इस मक्खी के मक्खी के चित्र की रचना की गई है। तो पहला जो चित्र है इसका है वो है मक्खी का चित्र। दूसरा चित्र है इसकी निर्दोष की हत्या का चित्र, निर्दोष की हत्या का चित्र। और तीसरा जो चित्र है वो है चिड़ियाओं को उपदेश देते हुए एक संत फ्रांसिस का चित्र। ठीक है, यानी कि संत फ्रांसिस का जो चित्र है वो सबसे ज्यादा चित्र है संत फ्रांसिस के, वो किसके द्वारा बनाए गए थे? जियोटो के द्वारा ही बनाए गए थे। यानी कि आपको एक चित्र का नाम दिया हुआ मिले और उसमें संत फ्रांसिस नाम अगर आपको देखने को मिले तो 99% चांस है कि उसका आंसर क्या होगा? जियोटो का होगा। हालांकि मैं कंफर्म 100% नहीं है, लेकिन 99% जो चांस है वो आपको जियोटो ही होगा, क्योंकि संत फ्रांसिस का नाम आपको कहीं भी चित्र में देखने को मिले तो वहां पर जियोटो करना है, क्योंकि जियोटो ने सबसे ज्यादा जो चित्र बनाए हैं वो संत फ्रांसिस को लेकर ही बनाए हैं। तो इसका जो दूसरा चित्र है वो है निर्दोष की हत्या का चित्र, निर्दोष की हत्या इसका चित्र बनाया है। तीसरा जो चित्र बनाया है वो है चिड़ियाओं को, चिड़ियाओं को उपदेश देते, चिड़ियाओं को उपदेश देते संत फ्रांसिस का चित्र, संत फ्रांसिस का चित्र। और अगला चित्र इन्होंने बनाया था बिट्रेयल। बिट्रेयल का मतलब आप जानते हैं, जो भी इंग्लिश लिटरेचर से संबंधित है उनको तो पता है, बिट्रेयल का मतलब होता है धोखा। और इसमें किसका धोखा है, तो इसमें जुडास का धोखा नजर आता है। ठीक है, आगे अपन बात करेंगे जब एपोस्टल्स के साथ में अपन जब ईसा मसीह की तस्वीर देखेंगे तो वहां पर जो जुडास व्यक्ति है उसके चेहरे पर धोखा नजर आता है। तो वो जुडास का जो धोखा है उसका जो चित्र है वो किसने बनाया था, जिएटो ने बनाया था। तो बिट्रेयल इसमें किसका धोखा है, जुडास का धोखा है, जुडास का धोखा। और इनका जो और फेमस चित्र है वह है meeting at the golden gate, meeting at the golden gate, meeting at the golden gate. यानी इस चित्र में क्या दर्शाया गया है, मीटिंग, मीटिंग हो रही है किसकी, गोल्डन गेट के ऊपर किसकी मीटिंग हो रही है, इसमें सेंट आने और जोकिम की मीटिंग हो रही है, सेंट आने और जोकिम। अब ये कौन है, तो ईसा मसीह की माता का नाम है मरियम या मेडोना के नाम से उसको जानते हैं, वर्जिन के नाम से भी इसको जानते हैं। उसकी जो माता है यानी कि ईसा मसीह की नानी जो है उसको नाम है सेंट आने, और ईसा मसीह के जो नाना है उसका नाम है जोकिम। देखिए आपसे ये कोई नहीं पूछने वाला है कि ये जोकिम कौन है, सेंट आने कौन है, आपको इतना ही पूछेगा कि meeting at the golden gate जो चित्र है वो किसका है, तो ये किसका है, आपका जिएटो का है। इसके अलावा मक्खी का चित्र, ये दोनों चित्र इंपॉर्टेंट है, मक्खी का चित्र और meeting at the golden gate, ये दोनों चित्र इंपॉर्टेंट है। ये तीसरा चित्र एक आप ये याद रख सकते हो क्योंकि इसमें संत फ्रांसिस नाम आया है, और संत फ्रांसिस जिस भी चित्र में आपको नाम दिखे, अगर आप कंफ्यूज हो आपको नहीं याद है तो संत फ्रांसिस अगर आपको चित्र में दिख रहा है तो वहां पर आप जिएटो कर सकते हैं, क्योंकि जिएटो संत फ्रांसिस के जो सबसे ज्यादा चित्र हैं वो किसने बनाए थे, आपके जिएटो ने बनाए थे। तो ये कुछ प्रमुख चित्र हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। ये दोनों जो चित्र हैं बिट्रेयल और meeting at the golden gate, ये पादुआ, पादुआ नाम की जगह है, कहां पर, इटली में। इटली में पादुआ नाम की जो जगह है, पादुआ के अरेना चर्च में, अरेना चपेल या अरेना चर्च, यहाँ पर अरेना चपेल भी आ सकता है, अरेना चर्च भी आ सकता है, अरेना गिरजाघर भी आ सकता है। तो जो पादुआ नाम की जगह है इटली में, वहां पर पादुआ के अरेना चर्च में ये दोनों चित्र बने हुए हैं। कौन कौन से? एक तो आपका बिट्रेल और एक meeting at the golden gate. ये मैंने क्यों बताया है? क्योंकि आगे अपन पढ़ेंगे लियोनार्डो द विंची। तो लियोनार्डो द विंची का एक आगे फेमस चित्र आएगा, last supper, the last supper. The last supper जो चित्र है वो आपका मिलान चर्च की भोजशाला में बना हुआ है, इसलिए वहां पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। वो तो है मिलान चर्च की भोजशाला में, और ये जियोटो का जो चित्र है जिसमें ये दोनों चित्र है, एक तो है बिट्रेल और एक meeting at the golden gate, ये दोनों ही चित्र पादुआ के अरेना चर्च में बने हुए हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो जियोटो के बारे में इतनी ही बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले ये पुनर्जागरणकालीन चित्रकला का जनक है, यानी कि आधुनिक कालीन चित्रकला का ये जनक है। उसके बाद में इसके कौन कौन से प्रमुख चित्र हैं, तो ये जो पांचों चित्र हैं वो आपको ध्यान में रखने हैं। अब देखिए अपन बात करते हैं लियोनार्डो दा विंची की। लियोनार्डो लियोनार्डो दा विंची काफी फेमस चित्रकार है। चित्रकारों में सबसे फेमस जो चित्रकार है वो अपने इसी को मान सकते हैं। और इसका जो संबंध है वो भी आपका कहाँ से है? फ्लोरेंस के है। अपन पढ़ेंगे चित्रकारों में, उनमें से लगभग चित्रकारों का जो संबंध है वो इटली के फ्लोरेंस नगर से ही है। वैसे पुनर्जागरण की शुरुआत भी इटली के फ्लोरेंस नगर से ही हुई थी, तो इसको आप वैसे भी याद रख सकते हैं। इटली के फ्लोरेंस नगर का ये निवासी था और बहुमुखी प्रतिभा का धनी था। बहुमुखी प्रतिभा का धनी कैसे? क्योंकि ये क्या था, एक चिकित्सक था, चिकित्सक था ये। कई चीजें थी, इनमें सबसे प्रमुख ये चिकित्सक भी था। आपको जानकर आश्चर्य होगा ये इस तरीके से पागल था चिकित्सक के पीछे, क्योंकि ये आपका कब्रिस्तान में जाकर गड़े हुए जो शव है उनको वापस बाहर निकालकर और उसकी चीर फाड़ करके, यानी उनका ऑपरेशन करके शवों के बारे में ये स्टडी करता था। तो इस तरीके से ये चिकित्सा विज्ञान को लेकर के पागल था। पागल नहीं, अपन जिज्ञासु कह सकते हैं एक तरीके से देखा जाए तो। ये क्या था, चिकित्सक भी था, इसके अलावा एक था गणितज्ञ भी था, गणितज्ञ था और चिकित्सक था, गणितज्ञ था, इसका मतलब ये क्या था, वैज्ञानिक भी था। क्योंकि चिकित्सक, इंजीनियर, वैज्ञानिक हो गया तो ये इंजीनियर ये अपने आप में हो गया, ठीक है। इसके अलावा बात करें तो चित्रकार तो ये था ही, क्योंकि अपन चित्रकला को पढ़ रहे हैं। इसके अलावा ये दार्शनिक भी था, लेखक भी था, दार्शनिक था, फिलोसोफर था एक तरीके से देखा जाए तो, और ये लेखक भी था, यानी कि ये बहुमुखी प्रतिभा का धनी था। लेकिन एक चीज जो इसको माइकल एंजेलो से अलग करती है, क्योंकि माइकल जो एंजेलो है वो भी बहुमुखी प्रतिभा का धनी था, लेकिन लियोनार्डो दा विंची है ये क्या था, आपका मूर्तिकार और कवि नहीं था, मूर्तिकार और कवि नहीं था। ये देखिए मैं हाईलाइट करके यहां पर लिख देता हूं ताकि आपको याद रह जाए। मूर्तिकार प्लस कवि नहीं था, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जबकि माइकल एंजेलो जो था वो मूर्तिकार भी था और कवि भी था। अब आप कहोगे लेखक था लेकिन कवि नहीं था, बिल्कुल, क्योंकि जो कवि होता है वो तो लेखक होता है, क्योंकि कवि कविताएं लिखता है, लेकिन कोई लेखक कवि हो ये जरूरी नहीं है। इसलिए लियोनार्दो दा विंची है ये मूर्तिकार और कवि नहीं था, जबकि माइकल एंजेलो मूर्तिकार, स्थापत्यकार, वास्तुकार के साथ साथ में आपका क्या था, कवि भी था। परीक्षण का ये अनुयायी था, क्योंकि आप चिकित्सक के बारे में आप यहाँ पर आइडिया लगा सकते हैं कि कब्रिस्तान में जाकर गड़े हुए जो शव हैं, मुर्दे हैं, उनको बाहर निकाल करके चीर फाड़ करके बाद में वो परीक्षण करता था। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये परीक्षण का अनुयायी था। अब देखिए बात करते हैं इसकी बुक की। इसकी जो बुक है, पुस्तक, उसका नाम है treatise on painting. Treatise on painting ये पुस्तक है, किसकी है? लियोनार्डो दा विंची की पुस्तक है, ट्रीटाइस ऑन पेंटिंग। इस पुस्तक के अंतर्गत जो चित्रकला है उसकी बारीकियों का वर्णन किया गया है। लियोनार्डो दा विंची के द्वारा चित्रकला की बारीकियों का वर्णन कौन सी पुस्तक में किया गया है? ट्रीटाइस ऑन पेंटिंग नाम की जो पुस्तक है इस पुस्तक में किया गया है। दरअसल लियोनार्डो दा विंची का एक कथन है, काफी फेमस है। इन्होंने दो प्रमुख वस्तुओं के ऊपर बल दिया है। लियोनार्डो दा विंची ने कहा है कि एक अच्छा जो चित्रकार होता है वो दो प्रमुख वस्तुओं को ध्यान में रखकर किसी चित्र की रचना करता है। एक तो मनुष्य, यानी कि जिस मनुष्य का वो चित्र बना रहा है वो, और जो दूसरी प्रमुख चीज है वो है मनुष्य की भावनाएं। मनुष्य की भावनाएं, यानी कि एक अच्छा जो चित्रकार होता है वो किसी भी चित्र को बनाते समय दो प्रमुख चीजों का ध्यान रखता है, जिसमें एक है आपका मनुष्य और दूसरी है मनुष्य की भावनाएं। यानी कि एक तो सामने व्यक्ति बैठा है, उसका अपन चित्र यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं, तो जैसा व्यक्ति बैठा है बिल्कुल वैसा का वैसा चित्र ड्रॉ करना, ये एक चित्रकार की विशेषता है। दूसरी, उस पर्टिकुलर व्यक्ति के चेहरे के ऊपर जो भावनाएं हैं वो किस तरीके से भावनाएं, वो की वो भावनाएं एक चित्र में आपको प्रेजेंट करनी है। अगर ये दोनों कला एक व्यक्ति के अंतर्गत है तो वो क्या है, एक अच्छा चित्रकार है। ये किसका मानना था? लियोनार्डो दा विंची का मानना था। आगे अपन पढ़ेंगे, जब जस्ट बिल्कुल इसके चित्रों की ही बात करने वाले हैं आगे, तो उसमें आप पढ़ोगे कि मोनालिसा, जो कि विश्व की सबसे ज्यादा एक रहस्यमयी, विश्व की सबसे ज्यादा चर्चित चित्र है मोनालिसा, जो कि अभी वर्तमान में पेरिस के लूवरे संग्रहालय में रखित है, तो उसकी अपन आगे बात करेंगे। लेकिन कहने का मतलब है एक मनुष्य के अच्छे चित्रकार के अंतर्गत दो चीजों का होना जरूरी है, एक तो मनुष्य और दूसरी मनुष्य की भावनाएं, इन दोनों का ज्ञान होना उसको जरूरी है। जो लियोनार्डो दा विंची है ये आपका फ्लोरेंस का जो शासक था लोरेंजो, उसका दरबारी चित्रकार था। फ्लोरेंस का शासक था लोरेंजो, लोरेंजो था ये, लो, लोरेंजो वाला नहीं है, ठीक है, इसको ध्यान रखना। लोरेंजो ये कहाँ का था? फ्लोरेंस का था। इसके दरबार में था ये, यानी इसके दरबारी चित्रकार था। इसके अलावा ये मिलान जो है, मिलान, क्योंकि आगे अपन पढ़ेंगे इसका जो चित्र आएगा द लास्ट सपर, ये आपके मिलान चर्च की भोजशाला में बना हुआ होगा। तो ये मिलान का भी दरबारी चित्रकार था, ये आपका लोरेंजो का फ्लोरेंस का भी दरबारी चित्रकार था, और ये आपका फ्रांस के दरबार में भी रहा था, तो फ्रांस का ही दरबारी चित्रकार था। तो ये चीजें आपको लियोनार्डो दा विंची के बारे में बेसिक रूप से ध्यान रखनी है। अब देखिए बात करते हैं लियोनार्डो दा विंची का सबसे पहला चित्र कौन सा है, यानी कि इन्होंने चित्र की जो शुरुआत की थी वो कहां से की थी। तो लियोनार्डो दा विंची के जो पिता थे वो इनको लेकर गए थे अपनी माता से, मतलब छिपकर लेकर गए थे। क्यों लेकर गए थे कि इनकी ये जो था वो इनका सौतेला पुत्र था। खैर वो एक अलग विषय है, उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। कहने का मतलब है कि लियोनार्डो दा विंची के जो पिता है वो जब इनको चित्रकारी सिखाने के लिए चित्रकला के स्कूल में लेकर गए थे, और उनके गुरु का नाम, विंची के गुरु का नाम क्या था, यानी लियोनार्डो दा विंची को इनके जो पिता है वो जिस व्यक्ति के पास में लेकर गए थे चित्रकारी सिखाने के लिए, उसका नाम था Andre del Verrocchio. Andre Andre del Verrocchio, Andrea Verrocchio, ये दोनों एक ही बात है, आंद्रे डेल वेरेचियो या फिर एंड्रिया वेरेचियो। देखिए दरअसल हुआ क्या था, जब इनके पिता यानी लियोनार्डो दा विंची के जो पिता इनके पास में आंद्रे डेल वेरेचियो के पास में जब लेकर गए थे, तो ये जो वेरेचियो हैं ये एक चित्र बना रहे थे, और उस चित्र का नाम है baptism of Christ, baptism of Christ, baptism of Christ. ये जो चित्र है वो चित्र कौन बना रहे थे? आंद्रे डेल वेरेचियो इस चित्र की रचना कर रहे थे जब विंची उनके पास में चित्रकारी सीखने के लिए गए थे। अरे कोई व्यक्ति आता है पास में, अपन तो ये कहते हैं एक बार बैठो, मैं कोई काम कर रहा हूं या फिर मैं कोई काम करके वापस आ रहा हूं। तो यही कहकर गए थे कौन? आंद्रे डेल वेरेचियो उन दोनों को बिठाकर और किसी काम से गए थे। लेकिन उन्होंने क्या देखा, जब आंद्रे डेल वेरेचियो या एंड्रिया वेरेचियो किसी काम से जब वापस आए तो उन्होंने देखा कि ये जो लियोनार्डो दा विंची है ये उस चित्र को पूरा कर दिया उन्होंने। देखिए आगे मैं आपको चित्र दिखाऊंगा। उस चित्र में जब वो चित्रकारी कर रहे हैं तो उसमें दो परियों का चित्र बनाया है। किसने? लियोनार्डो दा विंची ने। लियोनार्डो दा विंची ने जब दो परियों का चित्र बनाया तो आंद्रे डेल वेरेचियो ने उसी दिन कसम खा ली, या यूं कहें कि उसी दिन अपना जो चित्रकारी करने वाला जो पेन है उसको साइड में रख दिया, और आंद्रे डेल वेरेचियो ने कहा कि आज से इस चित्रकला की स्कूल में, इस पाठशाला में मैं चित्र नहीं बनाऊंगा, बल्कि कौन बनाएगा? लियोनार्डो दा विंची जो चित्र है वही इसमें चित्र बनाएंगे। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये बैप्टिज्म ऑफ क्राइस्ट जो चित्र है ये लियोनार्डो दा विंची का और इनके गुरु के साथ में आंद्रे डेल वेरेचियो के साथ में क्या है, संयुक्त चित्र है।
इनका अकेले का चित्र नहीं है, लेकिन अगर पूछा जाए तो ये बैप्टिज्म ऑफ क्राइस्ट जो चित्र है इसमें आपकी लियोनार्डो दा विंची की भी भूमिका रही है। लेकिन वैसे क्या है कि इनके गुरु के साथ में संयुक्त चित्र है, तो ये इनका पहला चित्र है। अब देखिए एक बार अपन वो चित्र देख लेते हैं जो कि आंद्रे डेल वेरेचियो के साथ में लियोनार्डो दा विंची ने बनाया था। ये देखिए, ये है चित्र baptism of Christ, baptism of Christ. ये जो चित्र है ये लियोनार्डो दा विंची के जो गुरु है आंद्रे डेल वेरेचियो, इनके द्वारा बनाया हुआ चित्र है। लेकिन इतना चित्र ही उन्होंने उस समय बनाया था, केवल इन दो का चित्र ही उन्होंने बनाया था। बाद में वो किसी काम से चले गए थे, लेकिन वो जब तक वापस आए तब तक इन दो परियों का जो चित्र है ये आपका किसके द्वारा बनाया गया है, लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाया गया है। इसलिए हम कह सकते हैं कि लियोनार्डो दा विंची का जो पहला चित्र है वो अपने गुरु के साथ में है और उनके गुरु का नाम क्या है, आंद्रे डेल वेरेचियो। ठीक है, तो ये आपका इनका पहला चित्र है लियोनार्डो दा विंची का। अब देखिए अगला जो चित्र है उसकी अपन बात करते हैं। लियोनार्डो दा विंची का जो प्रमुख चित्र है उनकी अपन बात करें तो सबसे पहला जो चित्र आता है वो है इनका मोनालिसा। हर एक चित्र को अपन देखते हुए चलेंगे, डायग्राम से अपन आराम से पढ़ेंगे ताकि आपकी मेमोरी में यह परमानेंट सेव हो जाए। मोनालिसा जो चित्र है उसकी बात करें तो ये जो मोनालिसा है ये कौन थी, ये आपके जो लियोनार्डो दा विंची हैं इनके एक मित्र थे जिनका नाम था जियोकोंडा। तो जियोकोंडा नामक ये व्यापारी थी, व्यापारी की पत्नी थी जो कि आपके लियोनार्डो दा विंची के जो मित्र थे जियोकोंडा, उनके पत्नी थी ये कौन, मोनालिसा। देखिए वर्तमान में अपन जो श्रीमान या श्रीमती लगाते हैं उन्हीं तरीके से पहले समय में मोना नाम है वो लगाया जाता था, यानी कि ये आपका आदर सूचक शब्द है मोना, जबकि इनका जो वास्तविक नाम है वो क्या था आपका, Lisa del, Lisa del Gherardini, Lisa del Gherardini, ये इनका वास्तविक नाम था, लिसा डेल गिरार्दिनी। तो मोना जो है वो सम्मान सूचक शब्द है, जिस तरीके से श्रीमान श्रीमती अपन लगाते हैं उसी तरीके से मोना नाम लगाया गया है और वास्तविक नाम इनका क्या है, लिसा डेल है। तो मोना लिसा इस तरीके से ये नाम लिखा गया है। वैसे इनको ला जियोकोंडा के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि जियोकोंडा नाम नामक जो व्यापारी है इनकी ये पत्नी थी, इसलिए इनको ला जियोकोंडा नाम से भी जाना जाता है। और ये जो चित्र है मोनालिसा चित्र है, ये देखिए ये मोनालिसा चित्र है, ये वर्तमान में कहाँ पर है, तो ये वर्तमान में पेरिस के लूवरे संग्रहालय में रखा गया है। ये भी पूछते हैं कहाँ पर है ये, पेरिस, पेरिस के लूवरे, लूवरे संग्रहालय में रखा गया है।
ये जो मोनालिसा का चित्र है, इसको आप देखेंगे तो ये जो है विश्व का सबसे ज्यादा चर्चित और जो रहस्यमय चित्र है ये आपका मोनालिसा का चित्र है। आप देखेंगे इस चित्र को ध्यान से, देखिए आप जब इतनी आंखों आंखों को देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि इसमें कोई दर्द है आंखों में। अब पता नहीं चित्रकारी का तो इतना कोई वो है, है नहीं, पीएचडी नहीं कर रखी है, लेकिन ऐसा कहते हैं कि जब इनकी आंखों को देखते हैं तो एक मतलब दुख से भरी हुई आंखें दिखाई देती हैं, लेकिन जब केवल इनके होठों को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि एक अजीब सी मुस्कान है इनके होठों पर। ये होठों वाली जो मुस्कान है वो तो आप देखते हैं तो आपको इसका आइडिया भी लग जाता है। तो इस तरीके से ये जो चित्र है ये क्या है आपका विश्व का सबसे ज्यादा रहस्यमय चित्र है और ये आपकी मोनालिसा की पेंटिंग है। इनका वास्तविक नाम क्या था? लिसा डेल गिरार्दिनी था। ला जियोकोंडा नाम से भी इनको जानते हैं। और वर्तमान में ये जो चित्र है ये पेरिस के लूवरे संग्रहालय में रखा गया है। विश्व का सबसे ज्यादा चर्चित और रहस्यमय चित्र आपका कौन सा? ये मोनालिसा का चित्र। ठीक है, तो ये आपका पहला चित्र हो गया। अब देखिए कि इसके दूसरे चित्र की बात करते हैं। इसका जो दूसरा चित्र है ये आपका द लास्ट सपर। ये जो आपके सामने चित्र आपको दिखाई दे रहा है ये द लास्ट सपर चित्र है और ये आपका किसका है? लियोनार्डो दा विंची का चित्र है। इस चित्र का नाम है the last supper, the last supper. इस चित्र में आप देखेंगे तो ये बीच में तो आपके ईसा मसीह बैठे हुए हैं। द लास्ट सपर का मतलब क्या होता है? अंतिम भोज, यानी ये ईसा मसीह के अंतिम भोज का चित्र है। अंतिम भोज, अंतिम भोज का चित्र है। इसमें टोटल तेरह व्यक्ति हैं। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो तीन व्यक्ति तो ये रह गए, तीन ये है, फिर तीन ये है और तीन व्यक्ति यहाँ पर ये है। तो तीन चौक बारह और ये बीच में कौन बैठे हैं आपके? ईसा मसीह बैठे हैं। तो ये दो द लास्ट सफर ये जो चित्र है ये ईसा मसीह के अंतिम भोज से संबंधित है। ये सभी बैठकर क्या कर रहे हैं यहाँ पर? भोजन कर रहे हैं। इसमें ईसा मसीह है, ईसा मसीह को इनके जो बारह एपोसल्स हैं, एपोसल्स का मतलब होता है बारह शिष्य, तो ईसा मसीह और इनके जो बारह शिष्य हैं उनके साथ में इस चित्र में दर्शाया गया है लियोनार्डो दा विंची के द्वारा। और ये जो चित्र है ये आपकी मिलान चर्च की भोजशाला में बना हुआ है। कहां पर बना हुआ है? मिलान चर्च की, मिलान चर्च की भोजशाला में, भोजशाला में ये चित्र बना हुआ है। ठीक है, देखिए ये जो बारह यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं, इन बारह में से आप इस व्यक्ति को अगर ध्यान से देखोगे तो ये इसका मुंह कहीं और है और ये देख कहीं और रहा है, और इसके चेहरे को देखकर ये अपन आइडिया लगा सकते हैं कि ये जो ये व्यक्ति है कौन। वैसे जुडास है। अपन ने स्टार्टिंग में बात की थी ना, जब जियोटो के अपने चित्र लिखे थे तो जियोटो के चित्र में मैंने आपको पांच चित्र बताए थे। उसमें जो आपको चार नंबर या तीन नंबर का जो चित्र बताया था मैंने आपको बिट्रेयल, बिट्रेयल के नाम से। बिट्रेयल का मतलब क्या होता है? जुडास का धोखा। तो जियोटो ने जो चित्र बनाया था वो इसी व्यक्ति का बनाया था। ठीक है, यह है जुडास, जुडास का धोखा। इसीलिए इस चित्र को लाइव ड्रामा के नाम से भी जाना जाता है। लाइव ड्रामा, लाइव ड्रामा या जीवंत नाटक, जीवंत नाटक, इस नाम से भी इस चित्र को जाना जाता है। तो ये आपका the last सफर चित्र है, ईसा मसीह के अंतिम भोज से संबंधित है। ये ईसा मसीह अपने बारह एपोसल्स यानी कि बारह शिष्य के साथ में भोजन करते हुए इनको दर्शाया गया है। मिलान चर्च की भोजशाला में ये चित्र बना हुआ है। अपने जब जियोटो के चित्र की बात की थी तो मैंने आपको बताया था बिट्रेयल और meeting at the golden gate, वो दोनों चित्र हैं वो तो आपके पादवा के अरेना चर्च में बने हुए थे, और ये जो लियोनार्डो दा विंची का जो चित्र है the last सफर, ये आपका मिलान चर्च की भोजशाला में बना हुआ है। ठीक है, तो ये हो गया आपका the last सफर। ये वर्जिन ऑफ द रॉक्स, अगला जो चित्र है आपका लियोनार्डो दा विंची का, वो आपका है पहाड़ियों, पहाड़ियों की सुंदरी या वर्जिन ऑफ द रॉक्स, पहाड़ियों की सुंदरी। लेकिन आपको एग्जाम में जो क्वेश्चन दिया जाएगा उसमें वर्जिन ऑफ द रॉक्स नाम ही दिया जाएगा। वर्जिन ऑफ द रॉक्स नाम का जो चित्र है ये ईसा मसीह की माँ जो मरियम है उसका चित्र है। ये यहाँ पर बच्चे बैठे हुए हैं और ये ईसा मसीह की जो माँ मरियम है उसका चित्र है। यहाँ पर ये बच्चों को खिला रही है। इस चित्र के बारे में कहा जाता है कि इसमें जो प्राकृतिक दृश्य है, यानी कि इन जो मानवीय चित्र है इनसे ज़्यादा ये जो प्रकृति की घटनाएं आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, इस तरीके से यहाँ पर ये पहाड़, बीच में से ये नदी झरना बहता हुआ, ठीक है, ये पर्वत, ये जो प्राकृतिक दृश्य है ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो ये पूछा जाता है इस चित्र के अंतर्गत जो प्राकृतिक दृश्य है, प्राकृतिक दृश्य वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो ये आपका चित्र हो गया, कौन सा, वर्जिन ऑफ द रॉक्स यानी कि पहाड़ियों की सुंदरी। अब देखिए अगले चित्र की अपन बात करते हैं। ये है सेंट आने। सेंट आने कौन है? ईसा मसीह की माँ मरियम, और मरियम की जो माँ है उसका नाम है सेंट आने। मरियम की माँ यानी कि ईसा मसीह की नानी हो गई। तो यह virgin and child with Saint Anne. ये चित्र जो है वो है virgin and child with Saint Anne. ये जो अगला चित्र है ये आपका लियोनार्डो दा विंची का चित्र है। इसमें ये जो व्यक्ति है, ये जो शिशु है, ये शिशु कौन है आपका? ईसा मसीह है। ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये कौन है? ये मरियम है, ईसा मसीह की माँ। और ये जो आपको महिला दिखाई दे रही है ये है सेंट आने, यानी कि वर्जिन। वर्जिन इसको बोलते हैं, मरियम को बोलते हैं। ईसा मसीह की माँ को मरियम या वर्जिन के नाम से भी जाना जाता है, मेडोना के नाम से भी जाना जाता है। मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ इस बारे में। तो ये ईसा मसीह है।
शिशु हैं, ये ईसा मसीह की माँ मरियम है और ये इनकी माँ यानी ईसा मसीह की नानी है कौन? सेंट आने। तो इसमें मरियम को बालक यीशु या ईसा मसीह के साथ में ये महिला संत आने के साथ में दर्शाया गया है। तो ये चित्र भी आपका किसका है? लियोनार्डो दा विंची का चित्र है। अब अपन ने बात की है, अभी अपन ने बात की इस मोनालिसा के बारे में, जो कि पेरिस के लूवरे संग्रहालय में रखा गया है। तो लगे हाथ अपन बात कर लेते हैं भारत की मोनालिसा के बारे में। तो जो भारत की मोनालिसा है वो कौन आपकी, कौन सी पेंटिंग है? बनी ठनी पेंटिंग है। अरे जब अपन राजस्थान जीके पढ़ते हैं तो राजस्थान जीके में अपन जब मारवाड़ स्कूल ऑफ पेंटिंग पढ़ते हैं तो उसमें किशनगढ़ चित्र शैली पढ़ते हैं। किशनगढ़ चित्र शैली में अपन बनी ठनी पेंटिंग को पढ़ते हैं, जो कि बनी ठनी पेंटिंग है वो भारत की मोनालिसा कहलाती है। देखिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, लेकर तो आया था मैं वो भी। ये रही, ये है भारत की मोनालिसा, भारत की मोनालिसा। ये एक पेंटिंग का नाम है भारत की मोनालिसा, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं? बनी ठनी पेंटिंग कहते हैं, बनी ठनी पेंटिंग। ये आपकी किशनगढ़ शैली के अंतर्गत आती है और ये किसके द्वारा बनाई गई है? तो ये निहाल चंद के द्वारा बनाई गई है, ठीक है। जब अपन किशनगढ़ चित्र शैली पढ़ते हैं तो उसमें अपन इसको पढ़ते हैं निहाल चंद के द्वारा। इसको निहाल चंद या मोर, मोर ध्वज निहाल चंद, मोर ध्वज निहाल चंद के द्वारा इस बनी ठनी पेंटिंग को बनाया गया है, जो कि भारत की मोनालिसा कहलाती है, ठीक है। तो ये मेरे को याद आ गया था, इसलिए मैं इसको भी आपको यहाँ पर साथ में दिखा दिया। तो अपन ने बात की है लियोनार्डो दा विंची की। तो लियोनार्डो दा विंची की अपन ने बात की, तो लियोनार्डो दा विंची की स्टार्टिंग में जब इनके गुरु के साथ में अपन ने इनकी तस्वीर देखी थी तो वो कौन सी थी? बैप्टिज्म ऑफ क्राइस्ट, यानी कि जो इनके गुरु के साथ में आंद्रे डेल वेरेचियो के साथ में इनका संयुक्त चित्र देखा था। उसके बाद में प्रमुख चित्रों में अपन ने मोनालिसा की बात की, मोनालिसा के बाद में अपन ने द लास्ट सफर की बात की। द लास्ट सफर ईसा मसीह का अंतिम भोज है, जो कि अपने बारह शिष्यों के साथ में उनको दर्शाया गया है। उसके बाद में हमने वर्जिन ऑफ द रॉक्स, यानी कि जो पहाड़ियों की सुंदरी है, ईसा मसीह की माँ मरियम का चित्र है, जिसमें प्राकृतिक दृश्य महत्वपूर्ण है। और उसके बाद में अपन ने बात की है virgin and child with Saint Anne, इसमें मरियम को बालक जो ईसा मसीह है उनके साथ में दर्शाया गया है। उसके बाद में अपन ने बात की भारत की मोनालिसा, यानी कि बनी ठनी पेंटिंग के बारे में बात की है। अब अपन बात करते हैं अगले चित्रकार, और अगला चित्रकार है अपना माइकल एंजिलो। माइकल एंजिलो।
देखिए माइकल जो एंजिलो है ये भी आपके फ्लोरेंस नगर के निवासी हैं, यानी कि ये भी आपके इटली के ही रहने वाले हैं। अभी अपन ने तीन चित्रकारों की बात की है और तीनों का ही संबंध कहाँ पर आपके फ्लोरेंस नगर इटली के निवासी हैं। अपने बात की थी लियोनार्डो दा विंची के बारे में, जिस तरीके से वो चिकित्सक थे, इंजीनियर थे, गणितज्ञ थे, उसी तरीके से वो जो सारी क्वालिटी है वो लगभग आपके माइकल एंजिलो में भी है। लेकिन लियोनार्डो दा विंची थे वो मूर्तिकार और कवि नहीं थे। मैंने आपको हाईलाइट किया था कि मूर्तिकार और कवि नहीं थे लियोनार्डो दा विंची, लेकिन माइकल एंजिलो स्थापत्यकार और चित्रकार होने के साथ साथ में ये मूर्तिकार भी हैं और कवि भी हैं। यही चीज़ इनको विंची से अलग करती है। ये मूर्तिकार भी हैं और मूर्तिकार होने के साथ साथ में ये कवि भी हैं। अब और वो उनमें जो सारी क्वालिटी थी, यानी जो बहुमुखी प्रतिभा के वो धनी थे, वो सारी क्वालिटी इनमें भी है। ये मूर्तिकार है, कवि है। अब कवि है इसका मतलब ये क्या है, लेखक भी हैं। और ये जो माइकल एंजिलो है ये विंची की भांति ही जो फ्लोरेंस के शासक थे लोरेंजो, उनके ये दरबारी चित्रकार भी थे। माइकल एंजिलो का एक कथन है जो कि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जो चित्र होते हैं वो मस्तिष्क से बनाए जाते हैं, न कि हाथ से। ये कथन है इनका, चित्र मस्तिष्क, चित्र मस्तिष्क से बनाए जाते हैं, हाथ से नहीं। ये जो कथन है ये किसके द्वारा कहा गया है? ये कथन है ये किसका आपका माइकल एंजिलो का कथन है। लियोनार्डो दा विंची के बारे में अपने बात की थी कि उन्होंने एक चित्रकार में दो प्रमुख चीजों को महत्वपूर्ण बताया था, एक मनुष्य और एक मनुष्य की भावनाएं। लेकिन माइकल एंजिलो का यह कहना है कि जो चित्र होते हैं ये आपके मस्तिष्क से बनाए जाते हैं, हाथ से नहीं बनाए जाते हैं। मनुष्य को सृष्टि की सबसे सुंदर अभिव्यक्ति किसने बताया है? माइकल एंजिलो ने मनुष्य को कहा है। माइकल एंजिलो ने जो चित्र बनाए हैं वो वेटिकन की जो सिस्टाइन चर्च है उसकी छत के ऊपर बाइबल से संबंधित 145 चित्र इन्होंने बनाए हैं। 145 चित्र किसने बनाए हैं? माइकल एंजिलो ने बनाए हैं। और ये वेटिकन के जो सिस्टाइन चर्च है उसकी छत पर बनाए हैं। सिस्टाइन चर्च इसकी छत के ऊपर बनाए हैं। और इनके जो चित्र हैं ये ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से जाने जाते हैं। ओल्ड टेस्टामेंट, ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से। इस नाम को देखकर आपको एक नाम ध्यान में आया होगा। अपन ने कल बात की थी सितंबर टेस्टामेंट की। बाइबल का जर्मन भाषा में जो अनुवाद हुआ था उसको सितंबर टेस्टामेंट के नाम से जाना जाता है। जबकि माइकल एंजिलो ने जो चित्र बनाए हैं वेटिकन के सिस्टाइन नाम का जो चर्च है उसकी छत के ऊपर बाइबल से संबंधित 145 चित्र बनाए हैं, इनको ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से जाना जाता है। इन 145 चित्र आपको सारे तो नहीं याद करने हैं, लेकिन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनकी अपन बात कर लेते हैं। इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम में पूछा जाता है वो आपका है एक तो लास्ट जजमेंट, लास्ट जजमेंट।
ये जो चित्र है ये आपको एग्जाम में पूछा जाता है। इसका है माइकल एंजिलो का है। इसके अलावा माइकल एंजिलो का एक और है द फॉल ऑफ मैन, यानी कि मनुष्य का पतन, द फॉल ऑफ मैन, मनुष्य का पतन। ये जो चित्र है ये भी किसका है आपका? माइकल एंजिलो का है। इसके अलावा एक क्रिएशन ऑफ एडम के नाम से भी जो चित्र है ये भी आपका इन्हीं का है, creation of Adam, creation of Adam. Adam कौन है? अरे एडम कौन है? एडम अपन जो यहूदी धर्म होते हैं, यहूदी जो लोग होते हैं वो एडम को सृष्टि का प्रथम व्यक्ति मानते हैं। यहूदी जो आपका इजराइल है, इजराइल में यहूदी लोग सबसे ज़्यादा निवास करते हैं, तो यहूदी धर्म के अनुसार आपका जो एडम है, अरे अपन बात नहीं करते, कोई भी बात होती है अपन कहते हैं ना किसी के बारे में कि फलाना व्यक्ति का है, बाबा आदम का जमाना का है, तो जो आदम है वही क्या है, एडम है, ठीक है। तो एडम को यहूदी धर्म में सृष्टि का सबसे प्रथम व्यक्ति माना जाता है। तो ये जो क्रिएशन ऑफ एडम जो चित्र है ये आपका किसका है, माइकल एंजिलो का है। इसके अलावा लास्ट जजमेंट है और द फॉल ऑफ मैन जो चित्र है ये भी आपका किसका है, माइकल एंजिलो का है। देखिए द फॉल ऑफ मैन चित्र मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है the fall of man, the fall of man, ये जो चित्र है ये आपका किसका है, माइकल एंजिलो का है। और ये चित्र देखकर आप आइडिया लगा भी सकते हैं कि मनुष्य का जो पतन है वो किस ओर जा रहा है, ठीक है। तो माइकल एंजिलो के बारे में अपन बात कर चुके हैं। अब देखिए अगली बात अपन करते हैं राफेल उर्बिनो के बारे में। राफेल उर्बिनो, इनका नाम तो वैसे राफेल ही है, लेकिन ये इटली के उर्बिनो शहर का रहने वाले हैं, इसलिए इनका जो नाम है वो इनके शहर के साथ में लगाते हैं राफेल उर्बिनो। ये कहाँ के आपके इटली के हैं। पहले आपने बात की है जो तीनों चित्रकार हैं वो तीनों कहाँ के थे, फ्लोरेंस के थे, लेकिन जो राफेल उर्बिनो है ये इटली के उर्बिने, उर्बिनो स्थान के निवासी हैं, ठीक है। इन्होंने जो चित्र बनाए हैं वो वात्सल्य और मातृत्व को ध्यान में रखकर बनाए हैं। वात्सल्य, वात्सल्य या मातृत्व प्रेम, वात्सल्य और आपका जो मातृत्व प्रेम है उससे संबंधित इन्होंने चित्र बनाए हैं। इनका जो चित्र है वो सबसे प्रमुख चित्र है सिस्टाइन मेडोना, सिस्टाइन मेडोना इस नाम से इन्होंने चित्र बनाया है। मेडोना कौन है? ईसा मसीह के जो माँ मरियम है उसी को मेडोना और उसी को वर्जिन के नाम से जाना जाता है। तो ईसा की माँ मरियम का चित्र है ये सिस्टाइन मेडोना। और देखिए अपन ये चित्र में मैं आपको दिखा देता हूँ, यह सिस्टाइन मेडोना नाम का चित्र है। ये ईसा मसीह की माँ मरियम है और इनकी गोद में ये कौन है आपका ईसा मसीह है। तो ईसा मसीह के माँ मरियम का चित्र है सिस्टाइन मेडोना और इनकी गोद में कौन है, बालक जो शिशु है ईसा मसीह, उनको दिखाया गया है। अगला जो चित्र है इनका वह है एथेंस का स्कूल। ये आप देख सकते हैं स्कूल ऑफ एथेंस, यानी कि एथेंस का स्कूल, ये चित्र भी किसका है आपका? इन्हीं का है। किनका? राफेल उर्बिनो का है, एथेंस का स्कूल। इसके अलावा इनके और भी कई चित्र हैं, जैसे एक चित्र इनका डिस्प्यूटा है, डिस्प्यूटा, ये दूसरा नंबर का है, ये तीसरा नंबर का है। डिस्प्यूट क्या होता है? कोई विवाद, तो डिस्प्यूटा क्या होगा? कोई बड़ा विवाद, ठीक है। तो डिस्प्यूटा जो चित्र है ये भी किनका है? राफेल उर्बिनो का है। ये जो एथेंस का स्कूल है, इस एथेंस के स्कूल के चित्र के अंतर्गत अरस्तु और प्लेटो के मध्य वार्ता का वर्णन किया गया है। ये जो आपको व्यक्ति यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, अरस्तु और प्लेटो, इनके मध्य वार्तालाप का जो चित्र है ये एथेंस के स्कूल के चित्र के अंतर्गत दर्शाया गया है, ठीक है। तो ये आपका राफेल उर्बिनो से संबंधित हो गए। आंजेलिको ने जो चित्र बनाए हैं वो भी आपके मरियम से संबंधित ही बनाए हैं, फ्लोरेंस का ही ये निवासी था। इनका जो चित्र है उस चित्र का नाम है मेडोना, मेडोना। देखिए अपन ने अभी बात की थी राफेल की, राफेल ने जो चित्र बनाया था वो था सिस्टाइन मेडोना, सिस्टाइन मेडोना। इसके अलावा फांजेलिको ने जो चित्र बनाया है वो आपका है मेडोना, और मेडोना कौन है? ईसा मसीह की मां मरियम है और मरियम का चित्र है मेडोना। इसके अलावा एक व्यक्ति और हुए हैं Louis the Morel, Louis the Morel, Louis the Morel, इन्होंने भी एक चित्र बनाया है और उस चित्र का नाम है मेडोना। अब आपको यहां पर कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है। क्यों नहीं होना है? देखिए ये जो राफेल है ये कहाँ के रहने वाले हैं? उर्बिनो के रहने वाले हैं। उर्बिनो कहाँ पर आपका? इटली में है। आंजेलिको कहाँ के रहने वाले हैं? फ्लोरेंस के रहने वाले हैं, और फ्लोरेंस भी कहाँ पर आपका? इटली में है। और लुई द मोरेल है ये आपके कहाँ के निवासी हैं? स्पेन के निवासी हैं। लेकिन तीनों ने ही चित्र बनाया है आपका मेडोना। मेडोना नाम है वो तीनों में आ रहा है। अगर आपको ये पूछे कि मेडोना नाम का चित्र किसने बनाया है जो कि आपका इटली से संबंधित नहीं है, तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका? लुई द मोरेल हो जाएगा, क्योंकि ये स्पेन से संबंधित है। अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए कि सिस्टाइन मेडोना चित्र किसका बनाया हुआ है, तो भले ही आपको तीनों ही ऑप्शन में मिले, सिस्टाइन मेडोना जो चित्र है ये आपका किसका बनाया हुआ है? राफेल का बनाया हुआ है। या आपको यूं पूछे कि निम्न में से कौन सा वो चित्रकार है जो कि आपका फ्लोरेंस से संबंधित है और उसने मेडोना नाम का चित्र बनाया है, तो जो राफेल है ये तो आपका उर्बिनो से संबंधित है, फ्लोरेंस से संबंधित नहीं है। और लुई द मोरेल है ये आपके स्पेन से संबंधित है, फ्लोरेंस का कौन है? आंजेलिको है, जिन्होंने मेडोना नाम का चित्र बनाया है। तो इस तरीके से आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। अब एक व्यक्ति और है जैसे टिशियन, या फिर इसको टिशियन के नाम से भी जाना जाता है, टिशियन या फिर टिशियन।
टीशियन, इन्होंने एक दस्ताना पहने हुए व्यक्ति का चित्र बनाया है। इटली के निवासी हैं और एक दस्ताना पहने हुए आदमी का चित्र बनाया है। किसने? टीशियन या फिर टीशियन ने। इसके अलावा एक है टिंटोरेटो, टिंटोरेटो, इन्होंने एक चित्र बनाया है जिसका नाम है पैराडाइज, पैराडाइज। ये पुनर्जागरण काल का सबसे बड़ा चित्र माना जाता है। पैराडाइज जो चित्र है ये पुनर्जागरण काल का सबसे बड़ा चित्र माना जाता है, जो कि किसके द्वारा बनाया गया है? टिंटोरेटो के द्वारा बनाया गया है। नाम थोड़ा सा अजीब है टिंटोरेटो, लेकिन पैराडाइज से आप बिल्कुल ही परिचित हैं, क्योंकि अभी अपने कल बात की थी जॉन मिल्टन के बारे में, जब अपने अंग्रेजी साहित्य की बात कर रहे थे तो जॉन मिल्टन जो कि एक अंधा कवि था, नेत्रहीन था, उसने उसकी दो पुस्तकों के बारे में अपने बात की थी, एक पैराडाइज लॉस्ट और दूसरी पैराडाइज रिगेंड या फिर रिजेंड। तो पैराडाइज नाम है वो आपका पहले भी सुना हुआ है। तो ये टिंटोरेटो नाम का जो व्यक्ति है इसका चित्र है पैराडाइज, और ये पुनर्जागरण काल का सबसे बड़ा चित्र माना जाता है। तो ये अपने बात की है चित्रकला के बारे में, जो कि मुख्य रूप से इटली से संबंधित थे। और स्पेन का एक व्यक्ति है लुई the Morel, इन्होंने भी मेडोना जो कि ईसा मसीह की माँ है उनका चित्र बनाया है। अब देखिए एक बात करते हैं अपन हॉलैंड या एक नीदरलैंड का व्यक्ति है फ्रेंज हॉल। यह है फ्रेंज हॉल, ये कहाँ का है आपका? हॉलैंड का है, हॉलैंड या वर्तमान में इसको क्या कहते हैं? नीदरलैंड। नाम इसका क्या है? फ्रेंज हॉल। इसका चित्र आप देख सकते हैं। इन्होंने एक चित्र बनाया लाफिंग केवेलरी के नाम से एक चित्र बनाया है, लाफिंग केवेलरी, लाफिंग केवेलरी नाम से जो चित्र बनाया है वो किसने बनाया? फ्रेंच हॉल ने बनाया, जो कि हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी हैं। ये जो लाफिंग केवेलरी चित्र है, इस ये जो चित्र किससे संबंधित है? ये सैनिकों से संबंधित है ये चित्र। इसके अलावा एक चित्र और है राइन रेम्ब्रा, राइन रेम्ब्रा, राइन रेम्ब्रा यानी रात का पहरा, रात का पहरा। राइन रेम्ब्रा नाम के जो व्यक्ति हैं उन्होंने चित्र बनाया है रात का पहरा नाम से चित्र बनाया है। इसको आप याद आराम से रख सकते हैं क्योंकि राइन रेम्ब्रा ने किसका चित्र बनाया? रात का चित्र बनाया, रात का पहरा का चित्र बनाया। तो रै से राइन, रै से रेम्ब्रा, राइन रेम्ब्रा एक व्यक्ति का नाम है और इन्होंने चित्र बनाया है रात का पहरा। तो तीनों में ही र आ रहा है, तो इसको आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। अब देखिए अगला अपन बात करते हैं जर्मन चित्रकला की। जर्मन चित्रकला में भी आपको एक ही व्यक्ति का नाम ध्यान में रखना है जर्मन चित्रकला में। और जर्मन चित्रकला में जो व्यक्ति है उसका नाम है हांस हाल्विन, हांस हाल्विन।
हांस हाल्विन के जो चित्र है वो आपको आराम से याद रह जाएंगे। क्यों याद रह जाएंगे? क्योंकि हांस हाल्विन स्वयं तो कहाँ का था? जर्मनी का था, लेकिन इन्होंने जर्मनी से संबंधित किसी भी व्यक्ति का चित्र नहीं बनाया है। क्यों? क्योंकि देखिए इन्होंने चित्र बनाया है इरेस्मस का। इरेस्मस कहाँ के थे? हॉलैंड या नीदरलैंड के निवासी थे। इसके अलावा इन्होंने चित्र बनाया है अष्टम के चित्र, हेनरी अष्टम के चित्र बनाए हैं, हेनरी, हेनरी अष्टम के चित्र बनाए हैं। इसके अलावा इन्होंने थॉमस मूर के चित्र बनाए हैं, थॉमस मूर या फिर ये थॉमस मूर भी आपको देखने को मिल सकता है, इसके चित्र बनाए हैं। तो इरेस्मस आपके हॉलैंड या नीदरलैंड के हैं, जबकि ये हेनरी अष्टम और थॉमस मूर ये दोनों ही कहाँ के आपके इंग्लैंड के हैं। और स्वयं कहाँ के हैं? हांस होल्बिन जर्मनी के हैं। तो ये आपको इस तरीके से याद रह जाएगा। इसके अलावा इन्होंने एक क्राइस्ट इन the tomb नाम से भी एक चित्र बनाया है, Christ, Christ, Christ in the tomb. Tomb क्या होती है आपकी? जो कब्र होते हैं, यानी कि कब्र में ईसा मसीह है, इस नाम से भी इन्होंने एक चित्र बनाया है। किसने? हांस हाल्विन ने, जो कि कहां से संबंधित था? आपके जर्मनी से संबंधित है। तो ये हो गया आपकी जर्मन चित्रकला। तो उम्मीद है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। अब अपन बात करते हैं चित्रकला की जो पेंटिंग होती है आपकी, उसके बारे में बात करते हैं। अपन मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया चित्रकला के बारे में, जो प्रमुख पेंटिंग है उसके बारे में अपन बात करेंगे। तो तीन प्रमुख पेंटिंग है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। पुनर्जागरण काल में मुख्य रूप से तीन प्रकार के जो चित्र हैं वो बनाए जाते थे। अब तीन प्रकार के जो चित्र बनाए जाते थे उसमें मुख्य रूप से एक आती है आपकी टेम्परा पेंटिंग, जिसको कैनवास पेंटिंग बोलते हैं, और एक है आपकी जो फ्रेस्को पेंटिंग है जिसको भित्ति चित्रण बोलते हैं, और एक है एनकॉस्टिक पेंटिंग जिसको तैलीय चित्रण बोलते हैं। तो देखिए पुनर्जागरण काल में तीन पेंटिंग, जिसमें पहली आपकी है tempera painting. Tempera painting starting में मैंने आपको जो चित्र बताया था मक्खी का चित्र, ये इसी टेम्परा पेंटिंग या कैनवास चित्रण का ही उदाहरण है। इस प्रकार के जो चित्र होते हैं वो कैनवास, कैनवास क्या होता है आपका कपड़ा होता है, कैनवास का कपड़ा या फिर लकड़ी का जो बोर्ड होता है उसके ऊपर ये कैनवास पेंटिंग में चित्र बनाए जाते हैं। और ये जो कैनवास पेंटिंग है इसमें रंगों के साथ साथ में अंडे की जो जर्दी होती है उसका प्रयोग किया जाता है। अंडे के साथ में रंग के साथ अंडे की जर्दी, अंडे की जर्दी, इसको मिलाकर आपका टेम्परा पेंटिंग में कपड़े के ऊपर या लकड़ी के बोर्ड के ऊपर ये चित्र बनाए जाते हैं। और मैंने आपको बताया था मक्खी का चित्र, सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है टेम्परा पेंटिंग का मक्खी का चित्र। और मक्खी का चित्र किसका है? जिएटो का है। तो इसका मतलब टेम्परा जो विधि है इसके प्रेरणा भी कौन आपके जिएटो हैं। टेम्परा पेंटिंग के प्रेरणा कौन है? जिएटो है। और सर्वश्रेष्ठ उदाहरण इसका कौन सा है? मक्खी का चित्र है।
ये हो गया आपकी टेम्परा पेंटिंग। अब देखिए दूसरी जो पेंटिंग है वो आपकी है फ्रेस्को पेंटिंग। फ्रेस्को पेंटिंग, इसी को क्या बोलते हैं? भित्ति चित्रण बोलते हैं। भित्ति चित्रण, भित्ति का मतलब दीवार, यानी कि दीवार के ऊपर ये चित्र बनाए जाते हैं। कौन सी पद्धति में? फ्रेस्को पेंटिंग में। और इसका जो सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है वो आपका माइकल एंजेलो का जो लास्ट जजमेंट है, अंतिम न्याय, वो चित्र इस फ्रेस्को पेंटिंग का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है। किसका उदाहरण है? माइकल एंजेलो का। ठीक है, अब तीसरी बात करते हैं एनकोस्टिक पेंटिंग। इसका जो उदाहरण है वो कौन सा है? लास्ट जजमेंट, अंतिम न्याय, इसका उदाहरण है। किसका है ये? माइकल एंजेलो का ही, जो मैं आपको पहले बता चुका हूं। तीसरी है encaustic, encaustic painting. Encaustic painting कौन सी होती है? एनकोस्टिक वो पेंटिंग होती है, इसको, इसका दूसरा नाम है तेलीय चित्रण, यानी कि चित्रों को बनाने में तेल का प्रयोग किया जाता है। तेल में मोम को मिलाकर, इसमें क्या होता है, तेलीय पेंटिंग होती है, इसमें तेल के अंतर्गत मोम को मिलाया जाता है, तेल के अंतर्गत मोम को मिलाकर फिर इसमें चित्रकारी की जाती है। और इस विधि के जो प्रेरणा है वो है बेल्जियम के दो आइक बंधु हैं, बेल्जियम के दो आइक बंधु हैं, उन्होंने सबसे पहले इस एनकोस्टिक पेंटिंग को बनाया था। और इनका जो नाम है वह एक तो नाम है हर्बर्ट आइक और दूसरा आपका जॉन इवेन आइक। एक तो है हर्बर्ट आइक और दूसरा है जॉन इवेन आइक। ये आपके दोनों आइक बंधु हैं। ये प्रेरणा है किसके? एनकोस्टिक पेंटिंग के। तो देखो तीन पेंटिंग है चित्र बनाने की, जिसमें पहले है टेम्परा पेंटिंग, इसका जो सबसे पहले प्रेरणा है वो है जिएटो। जिएटो की मक्खी का चित्र बनाया था, ये सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है किसका? टेम्परा पेंटिंग का। दूसरी है फ्रेस्को पेंटिंग, यानी कि भित्ति चित्रण, और इसका सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है माइकल एंजेलो का लास्ट जजमेंट चित्र। तीसरी है एनकोस्टिक पेंटिंग, इसी को तेलीय चित्रण बोलते हैं, तेल में मोम को मिलाकर चित्रकारी की जाती है और आइक बंधुओं को इसका प्रेरणा माना जाता है, हर्बर्ट आइक और जॉन इवेन आइक। इन दोनों भाइयों ने एक चित्र बनाया था द ग्रेट अल्टर पीस के नाम से, the great altar piece, the great altar piece के नाम से एक चित्र बनाया है इन दोनों भाइयों ने, इसलिए एनकोस्टिक पेंटिंग का ये सर्वश्रेष्ठ उदाहरण कहलाता है। तो आज अपने बात की है, देखिए स्टार्टिंग से फिर से देख लेते हैं एक बार। आज अपन ने क्या क्या पढ़ा है, पुनर्जागरणकालीन चित्रकला के बारे में पढ़ा है।
चित्रकला में सबसे पहले अपने जियोटो की बात की है। पुनर्जागरणकालीन चित्रकला का जनक किसको कहा जाता है? जिएटो को कहा जाता है। उसके बाद में जिएटो के प्रमुख चित्रों की बात की है, जिसमें मक्खी का चित्र है, निर्दोष की हत्या का चित्र है, चिड़ियाओं को उपदेश देते संत फ्रांसिस का चित्र है। इसके अलावा ब्रिट्रेल यानी कि जुडास का धोखा, आगे अपन बारह एपिसोड से देखे थे, उसमें जुडास व्यक्ति का देखा था, उसका जो धोखा है वो उसका चित्र किसने बनाया है? जिएटो ने बनाया था। और meeting at the golden gate, ये चित्र भी किसका बनाया है? आपका जिएटो ने बनाया है। उसके बाद में दूसरे नंबर पर अपनी बात की थी लियोनार्डो दा विंची की, तो ये फ्लोरेंस नगर के रहने वाले हैं। ये बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे और ये मूर्तिकार और कवि नहीं थे, बाकी सब थे मूर्तिकार और कवि नहीं थे। जबकि माइकल एंजेलो आगे अपन पढ़ेंगे वो आपका मूर्तिकार भी था और कवि भी था। इनकी एक बुक है जिसमें चित्रकला की बारीकियों का वर्णन किया गया है और उस पुस्तक का नाम है ट्रिटाइस ऑन पेंटिंग। बाद में अपन ने बात की थी लियोनार्डो दा विंची के गुरु, तो आंद्रे डेल वेरिचियो या Andrea Verrocchio, baptism of Christ नाम का जो चित्र है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये आंद्रे डेल वेरिचियो का चित्र है, लेकिन साथ में ये जो दो परियां बनाई गई हैं ये आपकी लियोनार्डो दा विंची ने बनाई है, इसलिए लियोनार्डो दा विंची का ये पहला चित्र है, लेकिन अपने गुरु के साथ में है। इसका मतलब ये कैसा है? संयुक्त चित्र है। उसके बाद में मोनालिसा चित्र की अपनी बात की है कि आपकी मोनालिसा जो कि वर्तमान में पेरिस के लूवरे संग्रहालय में रखा गया है। उसके बाद में द लास्ट सफ़र नाम का जो चित्र है, अंतिम भोज, मिलान चर्च की भोजशाला में यह चित्र है, जिसमें ईसा मसीह को अपने बारह एपोसल्स यानी शिष्यों के साथ में भोजन करते हुए दिखाया गया है, जिसमें यहाँ पर जुडास के चेहरे पर धोखा है वो आपको नजर आता है। इसी तरीके से इसको लाइव ड्रामा या जीवंत नाटक के नाम से भी जाना जाता है। फिर अपन ने बात की है वर्जिन ऑफ द रॉक्स यानी कि पहाड़ियों की सुंदरी। ये जो चित्र है इसमें ईसा मसीह को माँ मरियम के साथ में दर्शाया गया है, जिसमें ये जो प्राकृतिक दृश्य है ये ज़्यादा इसमें महत्वपूर्ण है। उसके बाद में virgin and child with Saint Anne, ये ईसा मसीह, ये इनकी माता मरियम है और ये इनकी माता सेंट आने यानी कि ईसा मसीह की क्या हो गई, ये नानी हो गई। तो ये एक चित्र है इसमें दिखाया गया है। इसी तरीके से अपने भारत की मोनालिसा की बात की है, बड़ी ठनी पेंटिंग है मोर ध्वज निहालचंद के द्वारा बनाई गई। उसके बाद दूसरे चित्रकार अपने बात की थी माइकल एंजिलो की, तो माइकल एंजिलो ये भी फ्लोरेंस के निवासी है, ये मूर्तिकार हैं और साथ साथ में कवि भी हैं। बाकी सारी जो विशेषताएं हैं ये आपकी लियोनार्डो दा विंची वाली इन्हीं में भी हैं। इन्होंने एक कथन दिया है कि चित्र मस्तिष्क से बनाए जाते हैं, हाथ से नहीं बनाए जाते। इन्होंने जो 145 चित्र बनाए हैं बाइबल से संबंधित हैं, वो सिस्टाइन चर्च की छत के ऊपर बनाए हैं, जिसको ओल्ड टेस्टामेंट के नाम से जाना जाता है। इनके जो प्रमुख चित्र हैं उनमें मुख्य रूप से लास्ट जजमेंट है, द फॉल ऑफ मैन है, द फॉल ऑफ मैन ये जो चित्र है ये इनका माइकल एंजिलो का बनाया हुआ है। इसके बाद में राफेल उर्बिनो की बात की थी, ये इटली के रहने वाले हैं। वात्सल्य मातृत्व प्रेम इनके चित्र में झलकता है। सिस्टाइन मेडोना के नाम से इन्होंने चित्र बनाया है और ये जो सिस्टाइन मेडोना का चित्र है ये ईसा मसीह को अपनी माँ मरियम के साथ में दिखाया गया है। उसके बाद में अपने सिस्टाइन मेडोना के और भी कुछ चित्रों की बात की थी, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं एथेंस का स्कूल, ये भी इन्हीं का चित्र है।
राफेल का है सिस्टाइन मेडोना, इसके अलावा फांजेलिको का है मेडोना चित्र है और लुई द मोरेल का है मेडोना, तीनों का है। लेकिन लुई द मोरेल तो स्पेन के रहने वाले हैं, फांजेलिको फ्लोरेंस नगर के निवासी हैं, जबकि राफेल इटली के उर्बिनो शहर के रहने वाले हैं। तीनों में अलग अलग डिफरेंस कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया। टिंटोरेटो की चित्र है पैराडाइज, जो कि पुनर्जागरण काल का सबसे बड़ा चित्र माना जाता है। उसके बाद में अपन हॉलैंड या नीदरलैंड की चित्रकला की बात की थी, जिसमें आपको फ्रेंच हॉल एक ही व्यक्ति का नाम आपको ध्यान में रखना है, लाफिंग केवलरी नाम से इन्होंने चित्र बनाया है। इसके अलावा राइन रेम्ब्रा का आप ध्यान में रख सकते हो, राइन रेम्ब्रा व्यक्ति है, इन्होंने रात का पहरा नाम से चित्र बनाया है। उसके बाद में अपन ने बात की थी जर्मन चित्रकला की, तो हांस हालविन नाम के जो व्यक्ति हैं, इनका एक ही नाम आपको ध्यान में रखना है। इन्होंने जो चित्र बनाए हैं वो इरेस्मस का चित्र बनाया, हेनरी एस्टम, थॉमस मूर, इनके चित्र इन्होंने बनाए हैं। ये क्या है? चित्र है। इसके अलावा इन्होंने क्राइस्ट इन द टॉम नाम से चित्र भी बनाया है। उसके बाद अपने बात की पुनर्जागरण काल में जो चित्रकला है उनकी पद्धतियों के बारे में कौन कौन सी विधि से चित्र बनाए जाते थे। तो एक तो टेम्परा पेंटिंग है, जिसमें इसका जो जनक है, प्रेरणा है, वो आपका कौन है? जिएटो है। और जिएटो का जो मक्खी का चित्र है वो सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है इस पद्धति का। बस फ्रेस्को पेंटिंग और लास्ट में अपने एनकोस्टिक पेंटिंग के बारे में बात की है।